दोस्तों पिछले कुछ दिनों से हम आपके लिए Hyperverse से जोड़ी हर नई जानकारी या अपडेट को आपके साथ लगातार साजा कर रहे हैं लेकिन इसके बावजूद हमने देखा है कि हमारे कुछ विवर्स अभी भी इस कॉंसेप्ट को लेके ना कन्फ्यूज हैं और इसकी वज़े Hyperverse में लगातार हो रहे अपडेट्स हैं लोग जितनी जल्दी खुद को अपडेट के साथ ढालने की कोशिश करते हैं तब तक Hyperverse की Developers Team कोई दूसरा अपडेट ले करा जाती है हाला कि देखा जाए तो बहतर ही है क्योंकि जिस कॉंसेप्ट को लेके इस कंपणी ने अपना Road Map तयार किया है उसके लिए लगातार दूसरों से बहतर होना तो भाई जरूरी है लेकिन हमारा मानना है कि इन सब चीजों के बीश में लोगों का Confusion भी दूर करना कंपनी की प्रात्मिक्ता होनी चाहिए और जहां कंपनी इस काम में थोड़ी सी नरम रुख ले रही न वहीं हम कहां पीछे रहने वारे है हमारी टीम इस चीज में बिलकुल भी नरम नहीं है और हम सारी Confusion दूर करेंगे आपकी चाहे जो भी हो जाए दोस्तों हमने कॉमेंट्स में देखा कि लोगों को Hyperverse 1.0 और Hyperverse 2.0 के concept को समझने में काफी confusion हो रहा है और इसलिए हम आपके लिए इस मुश्किल को दूर करने के लिए आए हैं अपके अपने YouTube चैनल में जिसका नाम है The Financial Advisor और मेरा गुल तो आप सभी को पताईए आपकी Financial Growth और मेरी आपसे एक request है कि जस भी topic पर आप वीडियो देखना चाहते हैं वो नीचे हमें comment section में comment करके जरूर बताएए हम उस topic पर वीडियो जरूर बनाने की कोशिश करेंगे तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं हाली में Hyperverse टीम ने उसका latest updated version 2.0 लांच किया है जिसके चलते इनकी main website भी कुछ घंटों के लिए maintenance पर चली गई थी और अब latest update के साथ ही website वापस running पर है तो चलीए समझते हैं कि आखिरकार अब क्या ऐसे बदलाव है जिनको हमें समझने की जुरत है और ना दोस्तों वीडियो को ना end तक जरूर देखेगा क्योंकि इसको देखने के बाद आपके मन में शायद ही कोई confusion बचे तो सबसे पहले शुरू करते हैं Hyperverse 1.0 से तो दोस्तों जैसा कि आप सब देख सकते हैं कि इसमें Membership शुरू करने के लिए तीन तरह के प्लान होते थे जिसमें शुरुआ 300 HU से होती थी 300 HU से शुरू करने पर आपको पर डे 0.5% HU reward के तोर पर दिये जाते थे जो कि कुल 1.5 HU के बराबर होते थे ये प्लान 600 दिनों तक चलता था और आपके reward 0.5% यानि कि 1.5 HU प्रति दिन के बेस पर अंत में हो जाते थे 900 HU ठीक उसी प्रकार से अगला प्लान शुरू होता था 500 HU से जिसमें भी 0.5% प्रति दिन reward के हिसाब से आपको रोज 2.5 HU मिल जाते थे और अंत में यानि कि 600 दिनों के बाद आपके पास टोटल reward के रूप में बचता था 1500 HU ठीक है अब आगे ऐसे ही 1000 HU के प्लान से शुरूवात करने पर 0.5% के हिसाब से आपके प्रति दिन 5 HU आपको मिल जाते थे और जिसके 600 दिन के अंत में आपके पास कुल बचते थे 3000 HU reward के तौर पर आगे अगर आप rebuy करते तो आपको 50 HU के साथ शुरूवात करने परती जिसमें 0.5% प्रति दिन के हिसाब से आपको 0.25 HU मिलते और अंत में यानि कि 600 दिनों तक इस प्लान के चलते रहने पर आपको कुल 1500 HU मिल जाते थे इन सभी के बीच में दोस्तों आपको बता दे कि कंपनी के अनुसार 1 HU is equal to real time में 1 डॉलर के बराबर ही माना जाता है तो दोस्तों ये तो बात हुई Hyperverse 1.0 की जो की 3X प्लान कर रहा था और अब आगे चलते हैं इसके upgrade version यानि की Hyperverse 2.0 की और देखते हैं कि क्या है उसका 4X प्लान और काम कैसे करता है दोस्तों अभी दखका वीडियो देखके आप समझ गए होंगे कि हम बहुत ही informative वीडियो बनाते हैं तो फिर subscribe करने में हिचकचा हट क्यों अभी हमारे चैनल को subscribe करें और bell icon भी प्रेस कर दें ये हमें और भी informative वीडियो बनाने का motivation देता है और like बटन तो आप प्रेस कर ही देंगे खेर तो हम कहां थे हाँ Hyperverse 2.0 की शुरुबात होती है 400 HEU के प्लान के साथ जिसमें अगर देखा जाए तो पिछले वर्जन की तुलना में reward प्रतिशत 0.5 प्रतिशत से घटा कर 0.3 प्रतिशत कर दिया गया है और इसकी बज़स से प्रतिदिन मिलने वाला कुल HEU भी 1.2 ही रह जाएगा इसके साथ ही कंपनी ने प्लान की validity में भी एक बड़ा बदलाव किया है जहां अभी 3X प्लान 600 दिन के होते थे तो वहीं सभी 4X प्लान अब उसके 2 गुने से भी जादा यानि कि 1334 दिन के लिए हो जाएंगे जिसकी वज़स से किसी व्यक्ति को 400 HU प्लान के साथ 0.3 प्रतिशत प्रतिदिन HU के हिसाब से 1334 दिनों में कुल 1600 HU reward के तोर पर मिल जाएंगे अब दोस्तों इस तरह से देखा जाए ना तो कंपनी ने प्लान की वैलिडिटी भी बढ़ाई है और इसके साथी साथ प्लान के reward प्रतिशत में भी थोड़ी गिरावट की है लेकिन इसके बावजूत कंपनी का ये प्लान उसको नई रहा पर ले जा रहा है जैसा कि हमने आपको अपनी पिछली वीडियो में बताया था कि आपका 3X प्लान आटोमाटिकली ही अपग्रेड होके 4X में तबदील हो जाएगा इसलिए आपको खुद कुछ करने की जरुरत है ही नहीं और अगर इससे संबंदित कोई भी खबर देनी है तो हम आपको समय समय पर इसके बारे में अपडेट करते रहेंगे तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं अगले प्लान के बारे में जानते हैं जिसमें आपको 800 HU के साथ अपनी मेंबर्शिप लेनी पड़ती है जिसमें आपको 0.3 प्रतिशत प्रतिदिन के हिसाब से रोज 2.4 HU मिलते हैं जिससे आपको प्लान खत्म होने के बाद यानि कि अंत में 1334 दिनों के बाद में कुल 3200 HU मिल जाते हैं उसके अगले प्लान में आपको 1200 HU के साथ अपनी मेंबर्शिप शुरू करनी होती है जिसमें आपको वही 0.3 प्रतिशत के हिसाब से रोज 3.6 HU मिल जाते हैं और वैलिडिटी के खत्म होने पर इस प्लान के पूरे होते ही कुल 4800 HU reward के तौर पर मिल जाते हैं अब अगले बड़े प्लान में मेंबर्शिप के लिए आपको देने होंगे 3600 HU जिसमें आपको डेली 0.3 प्रतिशत के हिसाब से कुल मिलेंगे 10.8 HU reward के तौर पर जो की 1384 दिनों के बाद कुल हो जाएंगे 14400 reward HU जिया अब दोस्तों अगर Hyperverse 2.0 में हम rebuy की बात करें तो इ 0.3 प्रतिशत reward के साथ प्रतिदिन 0.37 HU को आप प्राप्त कर सकते हैं जो की प्लान पूरा हो जाने के बाद 1334 दिनों में कुल 500 HU बन जाते हैं हाला कि Hyperverse 2.0 में भी 1 HU की कीमत वही रियल टाइम 1 डॉलर के बराबर ही रखी गई है जो की जादा तर 76 से 80 रुपए के बीश रह हैं और साथ ही साथ अगर कोई सवाल अभी भी आपके मन में है अभी भी आपको परिशान कर रहा है तो यार देरगी इस बात की comment section में पूछो यार हम बताएंगे आपके लिए बिलकुल हमारी टीम लगतार Hyperverse के concept पर नजर बनाए हुए है और लगतार हर platform से आ रही latest खबरो को आपके पास महुचाने का काम कर रही है हम बेवज़ा है एक ही चीज़ पर वीडियो नहीं बनाते हैं हमारा काम है कि हमारे विवर्स को सही अपडेट मिले ताकि हम उनकी financial growth में बढ़ोतरी कर सकें दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो इसे like करें हमारी मेहनत आपके like और शेयर पर ही निर्भर करती है साथी साथ हम आपको latest updated content देने के लिए प्रतिबद है इसलिए हमारे चैनल को subscribe करें और साथी साथ हम आपको बता दे कि hyperverse में लगातार कोई न कोई अपडेट आ ही रही है इसलिए hyperverse से जोड़ी एक भी latest update मिस ना करने के लिए हमारे bell icon को भी press क करके notification on कर दीजेगा ताकि आप इन अपडेट्स को सबसे पहले देख सकें मिलते हैं आप से अगली ऐसी ही वीडियो में जुड़े रही हमसे और जारी रखे अपनी financial growth